ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आषाढ़ का महीना, यह महीना हिंदू धर्म में बहुत ही खास महत्व रखता है। हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास का चौथा महीना होता है। इस माह में वर्षा होती है। इस महीने में भगवान विष्णु चार महीने के लिए चिर निद्रा में विश्राम करने के लिए चले जाते हैं। आषाढ़ के महीने में साधना, व्रत, पूजा और भक्ति का महीना माना जाता है। यह चार और पाँच जून से शुरू हो चुका है। इसलिए कहा जाता है कि इस दौरान साफ पानी ही पीना चाहिए। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी से चातुर्मास या चौमासा भी शुरू हो जाता है और देवी देवता विश्राम करने चले जाते हैं। इसलिए इस अवधि में शादी ब्याह जैसे शुभ कार्य बंद कर दिए जाते हैं। हिंदू महीनों में चैत्र से आरंभ होने वाले नव वर्ष में यह चौथा महीना माना जाता है। अंग्रेजी महीनों के क्रम में देखा जाए तो जून या जुलाई माह में यह आता है। जेठ और सावन के बीच में पड़ने वाले इस महीने से वर्षा ऋतु भी आरंभ हो जाती है। खास बात तो यह है कि जेठ वैशाख मास की तपती गर्मी के बाद यह महीना वर्षा ऋतु के आगमन का सूचक होता है। आषाढ़ मास के धार्मिक कृत्यों के अंतर्गत एक भक्त एक वक्त व्रत भी किया जाता है, जिसमें पूरे मास यह व्रत चलता है। इस व्रत के तहत रखे जाने वाले उपवास में सूर्यास्त से पहले ही भोजन कर लिया जाता है और जितनी भूख हो उससे कम ही खाया जाता है। इस उपवास में भोजन की सीमा भी बताई गई है। जो मुनि हैं या संपूर्ण संन्यास में हैं वे सिर्फ आठ ही ग्रास खा सकते हैं। जो लोग वानप्रस्थी हैं वो सोलह ग्रास का सेवन करते हैं और गृहस्थ लोग बीस बत्तीस ग्रास खा सकते हैं। इस प्रकार ये उपवास पूर्ण होता है। व्रत पूर्ण होने पर खड़ाऊ, छाता, नमक तथा आंवलों का आंवलों को ब्राह्मणों को दान दिया जाता है। इस व्रत और दान से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। जो लोग पूरे मास का व्रत न ले पाएं वह यह कार्य आषाढ़ मास के प्रथम दिन अथवा सुविधानुसार किसी भी दिन कर सकते हैं। आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को भगवान गणेश जी की पूजा और व्रत आरंभ करना चाहिए। इस बार यह तिथि सात जून को थी। इस व्रत में गणेश जी के कृष्ण पिंगास रूप की पूजा करनी चाहिए। गणेश पुराण में आषाढ़ महीने की संकष्टी चतुर्थी व्रत के बारे में बताया गया है। इस व्रत का पूरा फल कथा पढ़ने पर ही मिलता है। आषाढ़ मास में वर्षा शुरू हो जाती है, इसलिए इस माह में हानिकारक कीट पतंग जीव पनपते हैं जो नुकसानदायक होते हैं। इस माह सात्विकता के साथ पूजा पाठ करना चाहिए। साथ ही साफ सफाई के साथ उबला पानी पीना चाहिए और संतुलित भोजन करना चाहिए। बाहर कम जाना चाहिए, बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए, भोजन पानी को खुला नहीं रखना चाहिए।
कहते हैं, इस चतुर्थी के दिन चंद्र दर्शन को बहुत ही शुभ माना जाता है। चंद्रोदय के बाद ही व्रत पूर्ण होता है। मान्यता यह भी है कि जो व्यक्ति इस दिन व्रत रखता है उसकी संतान संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं। अपयश और बदनामी के योग कट जाते हैं। हर तरह के कार्यों की बाधा दूर होती है। आषाढ़ माह धन तथा कर्ज संबंधी समस्याओं का समाधान होता है। आषाढ़ शुक्ल तृतीया को यदि पुष्पीय नक्षत्र हो तो कृष्ण, बलराम तथा सुभद्रा का रथोत्सव का आयोजन होता है। इस बार यह रथ यात्रा 19 जून को निकाली जाएगी। आषाढ़ मास में ही गुप्त नवरात्र भी है। यह साल के दूसरे नवरात्र होते हैं। पहले नवरात्र चैत्र मास में होते हैं। इसी तरह अश्विन मास में तीसरा नवरात्रा तथा माघ मास में चौथा नवरात्रा मनाया जाता है। लेकिन साधारण गृहस्थ दो ही नवरात्रे जानते हैं। इन चार नवरात्रों का उल्लेख देवी भागवत और अन्य पुराणों में भी है। यह साधकों के लिए होता है। साधक गुप्त रूप से साधना कर माँ को प्रसन्न कर शक्तियाँ अर्जित करते हैं। इसी तरह आषाढ़ शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन महिषासुर नंदिनी महिषासुर मर्दिनी दुर्गा को हरिद्रा, कपूर तथा चंदन से युक्त जल में स्नान कराना चाहिए। तदनंतर कुमारी कन्या और ब्राह्मणों को सुस्वाद मधुर भोजन कराया जाए। तत्पश्चात दीप जलाना चाहिए। दसवीं के दिन पर लक्ष्मी व्रत तमिलनाडु में अत्यंत प्रसिद्ध है। आषाढ़ी पूर्णिमा का भी बहुत महत्व है। पूर्णिमा के दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र होने पर दस विश्व देवों का पूजन किया जाता है। पूर्णिमा के दिन खाद्य का दान करने से विवेक तथा बुद्धि प्राप्त होती है। आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि पर सूर्योदय से लेकर पहले उठकर भगवान सूर्य को जल चढ़ाकर विशेष पूजा करनी चाहिए। इसके साथ ही व्रत भी रखना चाहिए। इससे बीमारियां दूर होती हैं और दुश्मनों पर भी विजय प्राप्त होती है। भविष्य पुराण में भी भगवान सूर्य को जल चढ़ाने का महत्व बताया गया है। आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को योगिनी एकादशी कहते हैं। इसके व्रत में समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। यह इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ति देने वाली है। तीनों लोकों में प्रसिद्ध है। इस दिन लोग पूरे दिन का व्रत रखकर भगवान नारायण की मूर्ति को स्नान कराकर भोग लगाते हुए पुष्प, धूप, दीप से आरती करते हैं। गरीबों और ब्राह्मणों को दान दिया जाता है। इस एकादशी के बारे में मान्यता है कि मनुष्य के सब पाप नष्ट हो जाते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। आषाढ़ शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि को व्रत भी किया जाता है। यह एकादशी स्वर्ग और मोक्ष प्रदान करने वाली एवं संपूर्ण पापों का हरण करने वाली है। इसी एकादशी से चातुर्मास्य व्रत भी आरंभ होता है। इस दिन से भगवान विष्णु क्षीर सागर में शेषनाग की सैया पर तब तक शयन करते हैं जब तक कार्तिक शुक्ल मास की एकादशी नहीं आ जाती। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा अथवा व्यास पूर्णिमा कहते हैं।
इस दिन लोग अपने गुरु के पास जाते हैं तथा उच्चासन पर बैठाकर मल्या माल्या अर्पण करते हैं तथा पुष्प, फल, वस्त्र आदि गुरु को अर्पित करते हैं। यह गुरु पूजन का दिन होता है, जिसकी प्रथा प्राचीन काल से चली आ रही है। इस तरह से संपूर्ण आषाढ़ मास साधना का पर्व है, जिसका सभी लोगों को लाभ उठाना चाहिए। आषाढ़ मास की व्रत कथा। प्राचीन काल में रतिदेव नामक प्रतापी राजा थे। उनकी उन्हीं के राज्य में धर्मकेतु नामक ब्राह्मण की दो स्त्रियां थीं। एक का नाम सुशीला और दूसरे का नाम चंचला था। सुशीला नित्य व्रत करती थी, जिसका उसका शरीर दुर्बल हो गया था। वही चंचला कोई व्रत उपवास नहीं करती थी। समय बीतने के साथ सुशीला को सुंदर कन्या हुई और चंचला को पुत्र की प्राप्ति हुई। यह देखकर चंचला सुशीला को ताना मारने लगी कि इतने व्रत उपवास करके शरीर को जर्जर कर दिया, फिर भी कन्या को जन्म दिया। मैंने कोई व्रत नहीं किया तो भी मुझे पुत्र प्राप्ति हुई। चंचला के व्यंग से सुशीला दुखी रहती थी, लेकिन गणेश जी की उपासना करती रही। संकट नाशन गणेश चतुर्थी व्रत से गणेश जी प्रसन्न हुए और रात में गणेश जी ने उसे दर्शन दिए और कहा कि मैं तुम्हारी साधना से संतुष्ट हूँ। वरदान देता हूँ कि तेरी कन्या के मुख से निरंतर मोती और मूंगा प्रवाहित होते रहेंगे। तुम सदा प्रसन्न रहोगी। तुम वेद शास्त्र का ज्ञाता पुत्र भी प्राप्त करोगी। वरदान के बाद से ही कन्या के मुख से मोती और मूंगा निकलने लगे। कुछ दिनों के बाद एक पुत्र भी हुआ। बाद में उसके पति धर्मकेतु का स्वर्गवास हो गया। उसकी मृत्यु के बाद चंचला घर का सारा सामान धन लेकर दूसरे घर में रहने चली गई, लेकिन सुशीला पति गृह में ही रहकर पुत्र और पुत्री का पालन पोषण करने लगी। इसके बाद सुशीला के पास कम समय में ही बहुत सा धन हो गया, जिससे चंचला को उससे ईर्ष्या भी होने लगी। एक दिन चंचला ने सुशीला की कन्या को कुएं में ढकेल दिया, लेकिन गणेश जी ने उसकी रक्षा की। वह सकुशल अपनी माता के पास आ गई। उस कन्या को देखकर चंचला को अपने किए दुख हुआ और उसने सुशीला से माफी भी मांगी। उसके बाद चंचला ने भी कष्ट निवारक संकट मोचन गणेश जी के व्रत को किया।